नमस्कार, मैं हूं शिखा और आप देख रहे हैं The Network, जनता के लिए जनता के साथ। और आज मैं मौजूद हूं ब्रिकफील्ड गांव में, जो कि धुरवा के एचईसी जमीन पर है, जहां पर बड़े बड़े सरकारी अधिकारियों और मंत्रियों के बंगले बनने वाले हैं। और ये बंगले कहाँ बनेंगे? ये बनेंगे आदिवासियों के कब्रिस्तान के ऊपर। जी आप सोच रहे होंगे कब्रिस्तान के ऊपर बंगले कैसे बन सकते हैं? बिल्कुल बनेंगे, क्योंकि इनके घरों, जो पूर्वजों के घर है, इनको तोड़ा गया है जबरन। मशीन लाया गया, डायरेक्ट चला दिया गया, कोई नोटिस कुछ भी नहीं, शॉर्ट नोटिस कुछ भी नहीं, और इसके ऊपर बंगले बनेंगे। इसका मतलब साफ है कि ये लोगों को बिना विस्थापित किए हुए ऐसे ही हटाकर यहाँ पे बड़े बड़े बंगले बनेंगे, स्मार्ट सिटी बनेगा। लेकिन स्मार्ट सिटी के नाम पे jharkhand में आदिवासियों के साथ क्या कुछ अत्याचार हो रहा है, हम The Network फिर से पहुंचे हैं फॉलोअप के लिए और हम आपको सारे अपडेट देते रहेंगे। लेकिन फिलहाल क्या कुछ आपको हम बता दें कि बंधु तिर्की कुछ दिन पहले यहाँ पर आए थे और बंधु तिर्की ने कहा था कि हम विधानसभा में इन लोगों को, आदिवासियों को आश्वासन दिया था कि हम विधानसभा में आवाज उठाएंगे, आवाज उठाएंगे और इनका हक का मांग करेंगे। लेकिन आपको बता दें अभी शीतकालीन सत्र चल रहा है, लेकिन अभी तक बंधु तिर्की के मुंह से एक शब्द भी नहीं निकला है। यानी साफ है बंधु तिर्की जी ने यहाँ के लोगों को बेवकूफ और ठगने का काम किया है। अब आप असलियत और सच्चाई खुद आदिवासियों से सुनिए। आइए, नाम क्या आपका?
डेविड आइंद।
अच्छा, तो जोर से बोलिए। तो एक बात बताइए, बंधु तिर्की जी आए थे और उन्होंने क्या क्या वादा किया था, पहले ये बताइए।
हाँ, आए थे। ये तो बोले कि आप लोग को पहले घर दिया जाएगा, बसाया जाएगा, हम ये आवाज़ विधानसभा सत्र में उठाएंगे, हम बोले हैं। और उसके बाद तो अभी आगे क्या सुनवाई हो रहा है वो तो पता ही नहीं हम लोग को, न्यूज़ के माध्यम से भी अभी तक कुछ आया नहीं है। अब देखिए क्या होता है। अब उस दिन आके तो बोल के गए कि पहले आप लोग को जगह दिया जाएगा या फिर बसाया जाएगा और उसके बाद ही यहाँ से उजाड़ा जाएगा। अब देखिए अब क्या होता है। हम लोग का सारा चीज़ पहले भी विस्थापित हो चुके हैं, फिर दोबारा विस्थापित हो रहा, फिर अभी स्मार्ट सिटी बन रहा है, तब उसके आगे क्या होगा। हम लोग आदिवासी नेता में इतना विश्वास भरोसा किए हैं और फिर अब देखिए अब हम लोग को क्या आगे का रास्ता दिखाता है, क्या मंजिल मिलेगा हम लोग को।
देखिए, बंधु तिर्की जी खुद आदिवासी नेता है, वो आए होंगे तो उम्मीद तो पूरा जगह होगा कि अब हमारे लिए अच्छे दिन हमारे लिए आने वाले, ऐसा कुछ हुआ होगा जरूर।
हाँ बिल्कुल हुआ है, क्या कि हम लोग बहुत भरोसा, हम आदिवासी लोग, हम लोग आदिवासी के मतलब आदिवासी नेता में ही विश्वास भरोसा करते हैं। और अगर आज हम लोग को जो बोले हैं अगर वो चीज़ आगे हम लोग के लिए अगर नहीं कर पाए तो फिर हम लोग का विश्वास आदिवासी नेता होने के नाते फिर हम लोग का विश्वास मतलब बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। लेकिन ऐसा ना करें।
तो एक बात बताइए, अभी तक हम आपको आपको जानकारी होगा भी और हम भी आपको बता दें कि बंधु तिर्की ने अभी तक विधानसभा में एक शब्द भी नहीं बोला है आप लोगों के सपोर्ट में। आगे बताइए, अब क्या बोलेंगे आप?
अब पता नहीं आगे तो
शीतकालीन सत्र चल रहा है और तुरंत अभी समाप्त भी होने वाला है, इसके बाद मौका नहीं मिलेगा।
अब पता नहीं, हम देखिए अब ये लोग के बैठ के वहाँ पर क्या क्या निर्णय लेते हैं, क्या प्लानिंग करते हैं, ये तो हम नहीं जानते हैं। लेकिन अब उसमें तो बहुत बड़ा उम्मीद थी, बहुत बड़ा मतलब आने वाला कल के लिए हम लोग कुछ सोच के चले थे कि आने वाला अगर हम लोग के लिए अच्छा करता है तो आगे भी हर किसी के लिए अच्छा करेगा। लेकिन अब देखिए क्या करेंगे तब अब।
यानी कि इसका मतलब साफ है कि बंधु तिर्की जी ने बेवकूफ़ बना के चले गए आप लोगों को, ये कहना गलत नहीं होगा तब?
अब पता नहीं अभी तक तो
क्योंकि जो वादा किया वो तो नहीं निभाया ना आपसे।
हाँ अभी तक तो मतलब देखने को तो नहीं मिल रहा है। अब देखिए कहाँ तक जाता है। अगर इसके आगे अगर नहीं हो पाया, लोग आदिवासी नेता में इतना विश्वास भरोसा किए हैं और फिर अब देखिए अब हम लोग को क्या आगे का रास्ता दिखाता है, क्या मंजिल मिलेगा हम लोग को।
देखिए, बंधु तिर्की जी खुद आदिवासी नेता है, वो आए होंगे तो उम्मीद तो पूरा जगह होगा कि अब हमारे लिए अच्छे दिन हमारे लिए आने वाले, ऐसा कुछ हुआ होगा जरूर।
हम्म, हम्म। हाँ बिल्कुल हुआ है, क्या कि हम लोग बहुत भरोसा, हम आदिवासी लोग, हम लोग आदिवासी के मतलब आदिवासी नेता में ही विश्वास भरोसा करते हैं। और अगर आज हम लोग को जो बोले हैं अगर वो चीज़ आगे हम लोग के लिए अगर नहीं कर पाए तो फिर हम लोग का विश्वास आदिवासी नेता होने के नाते फिर हम लोग का विश्वास मतलब बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। लेकिन ऐसा ना करें।
तो एक बात बताइए, अभी तक हम आपको आपको जानकारी होगा भी और हम भी आपको बता दें कि बंधु तिर्की ने अभी तक विधानसभा में एक शब्द भी नहीं बोला है आप लोगों के सपोर्ट में। आगे बताइए, अब क्या बोलेंगे आप?
अब पता नहीं आगे तो
शीतकालीन सत्र चल रहा है और तुरंत अभी समाप्त भी होने वाला है, इसके बाद मौका नहीं मिलेगा।
अब पता नहीं, हम देखिए अब ये लोग के बैठ के वहाँ पर क्या क्या निर्णय लेते हैं, क्या प्लानिंग करते हैं, ये तो हम नहीं जानते हैं। लेकिन अब उसमें तो बहुत बड़ा उम्मीद थी, बहुत बड़ा मतलब आने वाला कल के लिए हम लोग कुछ सोच के चले थे कि आने वाला अगर हम लोग के लिए अच्छा करता है तो आगे भी हर किसी के लिए अच्छा करेगा। लेकिन अब देखिए क्या करेंगे तब अब।
यानी कि इसका मतलब साफ है कि बंधु तिर्की जी ने बेवकूफ़ बना के चले गए आप लोगों को, ये कहना गलत नहीं होगा तब?
अब पता नहीं अभी तक तो
क्योंकि जो वादा किया वो तो नहीं निभाया ना आपसे।
हाँ अभी तक तो मतलब देखने को तो नहीं मिल रहा है। अब देखिए कहाँ तक जाता है। अगर इसके आगे अगर नहीं हो पाया, ये क्या बोलते हैं शीतकालीन सत्र में अगर नहीं हो पाया तो हम लोग जाके फिर उनसे मिलेंगे, चाहे फिर से आंदोलन करेंगे।
हम्म।
हम लोग का जो मांग है वो तो हम लोग को चाहिए ना, नहीं तो फिर हम लोग जाएंगे कहाँ।
जी देखिए, राजेश कश्यप जी का भी एरिया है, उन्होंने अब तक क्या किया है ये बताइए।
हाँ जी हाँ। ये तो अभी जैसे हम लोग शुरू से ही यहाँ मतलब उनका आना जाना रहा था और फिर उस दिन भी जैसे घर टूटा तो उस समय आए और फिर उसके बाद मतलब बोले कि आप लोग को मतलब आप लोग के लिए पूरा मतलब कोशिश कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं मतलब अब देखते हैं अब सुनवाई कहाँ तक जाता है। ऐसे उस पर भी हम लोग को भरोसा विश्वास है। अब आज
कल कार्यक्रम है राजेश कश्यप जी का यहाँ पे।
हाँ गोल चक्कर में कार्यक्रम है तो उनसे बात हुई थी तो ही मतलब विस्थापित को मतलब विस्थापितों के लिए ही कुछ बात रखने के लिए कुछ हम लोग को मैसेज दिए हैं।
हम्म। हम्म।
तो आगे अब कहाँ तक इस बात को लेके जाते हैं अब देखिए।
ठीक है, अगर राजेश कश्यप हो गए, बंधु तिर्की हो गए, अगर सब तरीके से विफल हो गए, क्या कुछ सोचा है आप लोगों ने कुछ?
तो फिर तो हम लोग वही आगे जो हम लोग का आंदोलन करेंगे आंदोलन करेंगे।
आंदोलन करेंगे, लेकिन इस जमीन को किसी हाल में जाने नहीं देंगे।
जैसे नहीं नहीं तो ही मतलब विस्थापित को मतलब विस्थापितों के लिए ही कुछ बात रखने के लिए कुछ हम लोग को मैसेज दिए हैं।
हम्म।
तो आगे अब कहाँ तक इस बात को लेके जाते हैं अब देखिए।
ठीक है, अगर राजेश कश्यप हो गए, बंधु तिर्की हो गए, अगर सब तरीके से विफल हो गए, क्या कुछ सोचा है आप लोगों ने कुछ?
तो फिर तो हम लोग वही आगे जो हम लोग का आंदोलन करेंगे आंदोलन करेंगे।
आंदोलन करेंगे, लेकिन इस जमीन को किसी हाल में जाने नहीं देंगे।
जैसे नहीं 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 छोड़ेंगे। कहे कि हम लोग जाएंगे तो फिर यहाँ से कहाँ जाएंगे?
जी।
फिर तो हम लोग के लिए कोई जगह ही नहीं बचा रह गया। तो फिर यहाँ से चल गया तो फिर कहाँ रोड में रहेंगे क्या?
जी।
ऐसा तो नहीं हो सकता।
चलिए अब हम बात करते हैं, शिवानी जी भी मौजूद हैं। तो शिवानी जी बताइए, बंधु तिर्की थे, आप थे, आप थे, आप बगल में ही थे।
हाँ, हम थे।
उन्होंने साफ तौर पर ये उन्होंने साफ तौर पर ये कहा था कि हम विधानसभा में आवाज उठाएंगे।
हम्म।
शीतकालीन सत्र चल रहा है, एक शब्द भी अभी तक उनसे मुंह से नहीं निकला। अब आप बोलिए,
अ, अभी हम लोग को तो बोला गया था, बंधु तिर्की आए थे और हम लोग को तो आश्वासन दिए थे कि हम लोग आपके मतलब यहाँ विस्थापित जितने भी है सबके मतलब बारे में मतलब विधानसभा में बात करेंगे बोल के, पर अब अभी तक वो नहीं बोल पाए हैं। इससे तो लगता है कि वो क्या काम कर रहे हैं अभी तक। और मतलब अभी अभी तो अभी भी टाइम है उनके पास कि अभी अभी शीतकालीन काल जो अभी ख़त्म नहीं हुआ है, तो अभी भी आपके पास टाइम है कि आप बोल सकते हैं इस बात को। आप नहीं बोलिएगा तो आप हम लोग के मतलब आदिवासी मतलब अभी विधायक है, मतलब उधर मांडर विधायक है, तो आप हम ही लोग मतलब आदिवासी है, हम ही लोग के जगह से उठ के गए हैं, तो उनको भी पता होगा कि हम आदिवासी कितना चीज़ झेलता है, क्या करता है, क्या नहीं करता है। तो आप लोग इस स्थिति को समझे कि
आपको नहीं लगता बंगला में रहते रहते इस स्थिति को शायद वो थोड़ा भूल गया?
अब हम लोग तो इतना यहाँ रहते हैं तो हम लोग को तो पता है कि हम लोग हम लोग कितना मतलब ख़राब स्थिति में है और कितना प्रॉब्लम भी होता है हम लोग को। अब वहाँ पे आप बंगला में रहते हैं या कुछ में भी रहते हैं, आप लोग को यहाँ आप लोग को यहाँ मतलब यहाँ का जनता के लिए यहाँ मतलब देखना चाहिए यहाँ पे क्या होता है क्या नहीं होता है। आप ये सब ध्यान नहीं देंगे तो हम लोग का jharkhand में आदिवासी ही ख़त्म हो जाएगा उसके बाद।
देखिए, आप एक खुद पढ़ती है छात्रा है, छात्राएं होने के नाते एक और महिला भी है, क्या चुनौती का सामना, और जिस तरीके से घर तोड़ा गया, पेड़ पेड़ तक को भी नहीं छोड़ा गया, पेड़ को भी तोड़ा गया, एक महिला और एक छात्र दोनों हिसाब से क्या चुनौती है आपको?
हम्म। हमको तो बहुत ख़राब लगा उस समय, जिस समय, क्योंकि हमको बहुत रोना भी आ रहा था, क्योंकि हम एक लड़की भी है और एक पढ़ पढ़ते भी है।
जी।
अभी घर तोड़ दिया गया अचानक, अगर उस दिन अगर राजेश कच्छप जी नहीं आते तो शायद इस घर को भी नहीं हम लोग बचा पाते। और उसके बाद शायद वो लोग ये भी नहीं सोच रहा था कि यहाँ पे अगर आदमी यहाँ पे रहता है तो, तो विधानसभा में बात करेंगे बोल के, पर अब अभी तक वो नहीं बोल पाए हैं। इससे तो लगता है कि वो क्या काम कर रहे हैं अभी तक। और मतलब अभी अभी तो अभी भी टाइम है उनके पास कि अभी अभी शीतकालीन काल जो अभी ख़त्म नहीं हुआ है तो अभी भी आपके पास टाइम है कि आप बोल सकते हैं इस बात को। आप नहीं बोलिएगा तो आप हम लोग के मतलब आदिवासी मतलब अभी विधायक है मतलब उधर मांडर विधायक है तो आप हम ही लोग मतलब आदिवासी है, हम ही लोग के जगह से उठ के गए हैं तो उनको भी पता होगा कि हम आदिवासी कितना चीज़ झेलता है, क्या करता है, क्या नहीं करता है। तो आप लोग इस स्थिति को समझे कि
आपको नहीं लगता बंगला में रहते रहते इस स्थिति को शायद वो थोड़ा भूल गया?
अब हम लोग तो इतना यहाँ रहते हैं तो हम लोग को तो पता है कि हम लोग हम लोग कितना मतलब ख़राब स्थिति में है और कितना प्रॉब्लम भी होता है हम लोग को। अब वहाँ पे आप बंगला में रहते हैं या कुछ में भी रहते हैं, आप लोग को यहाँ, आप लोग को यहाँ मतलब यहाँ का जनता के लिए यहाँ मतलब देखना चाहिए यहाँ पे क्या होता है, क्या नहीं होता है। आप ये सब ध्यान नहीं देंगे तो हम लोग का jharkhand में आदिवासी ही ख़त्म हो जाएगा उसके बाद।
देखिए, आप एक खुद पढ़ती है, छात्रा है, छात्राएं होने के नाते एक और महिला भी है, क्या चुनौती का सामना, और जिस तरीके से घर तोड़ा गया, पेड़ पेड़ तक को भी नहीं छोड़ा गया, पेड़ को भी तोड़ा गया, एक महिला और एक छात्र दोनों हिसाब से क्या चुनौती है आपको?
हम्म। हमको तो बहुत ख़राब लगा उस समय, जिस समय, क्योंकि हमको बहुत रोना भी आ रहा था, क्योंकि हम एक लड़की भी है और एक पढ़ पढ़ते भी है।
जी।
अभी घर तोड़ दिया गया अचानक, अगर उस दिन अगर राजेश कच्छप जी नहीं आते तो शायद इस घर को भी नहीं हम लोग बचा पाते। और उसके बाद शायद वो लोग ये भी नहीं सोच रहा था कि यहाँ पे अगर आदमी यहाँ पे रहता है तो अगर यहाँ पे जवान जवान लड़की लोग है, कहाँ जाएगी शाम के समय में, क्या होगा क्या नहीं होगा, ये तक वो लोग नहीं सोचा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो jharkhand में इतना सारा आदिवासी नेता लोग हैं, वो लोग को भी सोचना चाहिए सबको ही। और बहुत को बहुत कोई ऐसा भी है कि बहुत कोई सोचता भी है और बहुत कोई नहीं सोचता है। इसी कारण मतलब आधा कोई नहीं, आधा कोई चाह के भी कुछ नहीं कर पाता है और आधा कोई देख के भी कुछ नहीं करता है। और यहाँ पे आदिवासी है बहुत है, पर मतलब यहाँ पे कल जैसे यहाँ पे मतलब गोल चक्कर में रैली है शायद कुछ, तो वहाँ पे ए, सारा मतलब आदिवासी को जाना चाहिए।
जी।
तो आदिवासी भी कोई मतलब है, कोई कोई ऐसा होता है मतलब पुराना ख़यालात का कोई कोई तो हम लोग के घर में होता है तो मतलब ये उसी का घर में हो रहा है बोल के कुछ नहीं करता है वो लोग को। तो हम बोलना चाहते हैं ना कि एक ही का घर में हो रहा है, जैसे हम लोग को भी हटाया जा रहा है तो कभी कभार आप लोग को भी हटाएगा तो हम लोग भी आपके साथ रहेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम लोग का में भी हेल्प करिए, हम लोग भी आप लोग अगर अगर हम लोग यहाँ से हटेंगे, अगर यहाँ पे हम लोग कोई साथ नहीं दिया या कुछ भी हुआ, अगर हम लोग को यहाँ गया वो लोग को भी सोचना चाहिए सबको ही। और बहुत को बहुत कोई ऐसा भी है कि बहुत कोई सोचता भी है और बहुत कोई नहीं सोचता है। इसी कारण मतलब आधा कोई नहीं, आधा कोई चाह के भी कुछ नहीं कर पाता है और आधा कोई देख के भी कुछ नहीं करता है। और यहाँ पे आदिवासी है बहुत है, पर मतलब यहाँ पे कल जैसे यहाँ पे मतलब गोल चक्कर में रैली है शायद कुछ, तो वहाँ पे ए, सारा मतलब आदिवासी को जाना चाहिए।
जी।
तो आदिवासी भी कोई मतलब है।
कोई कोई ऐसा होता है मतलब पुराना ख़यालात का कोई कोई तो हम लोग के घर में होता है तो मतलब ये उसी का घर में हो रहा है बोल के कुछ नहीं करता है वो लोग को। तो हम बोलना चाहते हैं ना कि एक ही का घर में हो रहा है, जैसे हम लोग को भी हटाया जा रहा है तो कभी कभार आप लोग को भी हटाएगा तो हम लोग भी आपके साथ रहेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम लोग का में भी हेल्प करिए, हम लोग भी आप लोग अगर अगर हम लोग यहाँ से हटेंगे, अगर यहाँ पे हम लोग कोई साथ नहीं दिया या कुछ भी हुआ, अगर हम लोग को यहाँ से आज आज हटा रहा है तो कल आप लोग भी हटा सकता है। क्या पता पूरा jharkhand में आदिवासी ही ना रहे।
देखिए अगर बंधु तिर्की शहीदकालीन क्षेत्र में या राजेश कश्यप कर वादा विधानसभा वाला बंधु तिर्की नहीं किया, अगर पूरा बीत जाता वो कुछ नहीं करते, तब आप आपका क्या रिएक्शन होगा?
हम्म। हम लोग का तो मतलब हम लोग विद्रोह करेंगे, हम लोग कुछ भी करेंगे पर इस जगह को नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे क्यों।
जी। इस जगह को नहीं छोड़ेंगे। आपने अभी एक सुरक्षा की बात की, आपका आप लोग जवान हैं, हम समझते हैं कि मैं खुद एक महिला हूँ, मुझे बोला अगर मुझे बोला जाए यहाँ पे शाम में छः बजे आने, ठंडा का मौसम, मैं नहीं आऊँगी क्योंकि मुझे लगेगा सिक्योरिटी रीज़न है, स्कूटी होने के बावजूद भी।
हम्म। हम्म।
आप लोग यहाँ पे रहती इतने टूटे फूटे ये सुनसान इलाका में, आप सुरक्षा को लेकर कभी मन में भय नहीं लगता?
ये क्योंकि यहाँ से बचपन से रहे हैं तो उतना तो हमको ये नहीं लगता है।
अच्छा अच्छा।
और
लेकिन अभी जो रवैया दिखाया जा रहा है आप लोगों के प्रति, मैं उसकी बात कर रही हूँ।
हाँ, तो अभी तो थोड़ा सा लगता है, अभी कहीं जाने में भी हम लोग को सोचना पड़ता है अकेले में, क्योंकि रास्ता में भी आजकल का मतलब ज़माना तो ऐसा है कि ए, मतलब लड़की अकेले रास्ता चल भी नहीं सकती है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो कभी डर लगता है, माँ बोलती है कि आ जाना, आराम से आना, और अगर आएगी भी तो मतलब जैसे मेरी कॉलेज फ्रेंड लोग आते रहती है तो वो लोग को आधा रास्ता छोड़ने भी बोलते हैं कभी कभार।
जी जी जी। तो ये स्थिति है यहाँ की।
हम्म।
ठीक है। तो आपने देखा कि हमने शिवानी से भी बात की जो आ, एक महिला है, छात्रा है, साथ में यहाँ के लोगों से हमने बात की और जानने की कोशिश की। इन्होंने साफ कहा कुछ उम्मीद है कि बंधु तिर्की जो आने वाले कुछ समय, कुछ दिन है, उसमें अपना आवाज़ उठा, और अगर आवाज़ नहीं उठता है तो फिर से एक आदिवासी उलगुलन और विद्रोह के लिए ये राज्य सरकार तैयार हो जाए। और ये बहुत शर्मनाक बात होगी राज्य सरकार के लिए कि खुद आदिवासी होकर, ऐसे तो सीएम का कोई कास्ट नहीं होता, वो सबके होते, लेकिन फिर भी एक निजी तौर पर खुद आदिवासी होकर अगर आदिवासी धरना करने लगे वो अपने ज़मीन के लिए, बेटियां अपनी सुरक्षा के लिए, ये बहुत शर्म की बात होगी। खैर, The Network पे आप बने रहे, सारे अपडेट हम आपको देते रहेंगे। देखते रहिए The Network, जनता के लिए जनता के साथ। धन्यवाद।